इस तरह से आप लिख सकते हो। पर अगर समझो ए डिविजर ऑफ बी नहीं है, देखो A is not divisor of B, minus one क्या हो जाएगा, माइनस नाइन। पूरा का पूरा पार्ट अपलोड किया है और फ्री ऑफ कॉस्ट। दोस्तों Pradeep Giri academy channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम जो टॉपिक स्टार्ट करने जा रहे हैं उसका नाम है दोस्तों introduction to number theory. बहुत दिनों से मांग चल रही थी, मुझे ऐसा लगा कि ये टॉपिक आप खुद से कर सकते हो, बट जब फाइनली मैंने देखा कि यार कमेंट बहुत ज़्यादा आ रहा है तो मैंने अपना थोड़ा सा टाइम निकाला और मैं चाह रहा हूँ कि मैं आपको बहुत अच्छे से चीज़ें कंप्लीट करा दूँ। बट अगर आप इस वीडियो पे अगर रिस्पॉन्स अच्छा दिखाओगे, मुझे मोटिवेट करोगे नीचे कमेंट में, तो हो सकता है कि मैं इसका जो आगे वाला पार्ट है आपके एग्जाम के एक दिन पहले तक सब कुछ फिनिश कर दूं। और ऑलरेडी अगर आप देखोगे तो मैंने आपका बाकी का पूरा का पूरा पार्ट कंप्लीटली मैंने पूरा का पूरा पार्ट अपलोड किया है और फ्री ऑफ कॉस्ट, यहाँ पे मैंने कोई आपसे चार्जेस नहीं लिए। हाँ, मैं आपका एम थ्री का बैच लेकर आने वाला हूँ सी एस और I T branch से रिलेटेड, जो नेक्स्ट सेमेस्टर में आपको सिलेबस में है। तो वो वाला जो पार्ट है दोस्तों वो हमारा एक कोर्स रहेगा जिसके अंदर मैं क्या करूंगा कि आपके सिलेबस को वन मंथ पहले ही कवर कराने की कोशिश करूंगा। यूट्यूब पे क्या होता है कि जब मुझे टाइम मिलेगा तभी मैं वीडियोस बना सकता हूं और मैं लगातार आपको फर्स्ट ईयर से हेल्प करते आ रहा हूं फ्री ऑफ कॉस्ट। अब दोस्तों देखो यहाँ पे सबसे पहले मैं डिवीजन थियरी के बारे में पढ़ूंगा, डिवीजन एल्गोरिथम क्या होता है, पर ये वाला पार्ट मैं लास्ट में लेता हूँ क्योंकि ये थियरी की तरह पार्ट है। सबसे पहले मैं यहाँ पे कुछ चीज़ें स्टार्टिंग में आपको एक्सप्लेन कर देना चाहता हूँ। देखो इसमें डिवीजन, डिवीजन एल्गोरिथम में ही एक थियरम है, जो थियरम आपको पता होना चाहिए। A which is equal to, देखो यहाँ पे बी है, सबको याद हो जाएगा, बी के साथ दोस्तों क्यू है और प्लस दोस्तों आर है। अगर जिनको नहीं याद हो रहा होगा तो देखो A which is equal to B तो याद हो गया होगा, बी क्यों है क्यों याद कर लो, और साथ में मेरा नाम आर याद कर लो, हो गया। तो दोस्तों अब यहाँ पे ये कंडीशन सेटिस्फाई होगा, बट यहाँ पे हमेशा आर का जो आंसर है दोस्तों वो हमेशा जीरो से लेके हमेशा मॉड ऑफ बी के बीच में होगा। अब यहाँ पे सर आप क्या इसे एक एग्जांपल के तौर पे बता सकते हो? जरूर। और मैं हमेशा इस टाइम पे इस तरह से आपको चीज़ों को कंप्लीट करा रहा हूँ कि जिससे आपको बिल्कुल भी टेंशन ना हो। और अगर आप मेरा लेक्चर आज देख रहे हो तो ये टॉपिक आपका फिनिश, और इसमें एक सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है, सबसे पहले वही कराऊंगा जीसीडी वाला। अब दोस्तों यहाँ पे फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे देखो ए का वैल्यू कितना है, ट्वेंटी सेवन है। अब आप बोलोगे सर इस ट्वेंटी सेवन को आप इस तरह से लिख सकते हो, मैं डायरेक्ट भी लिख सकता हूँ, बट मेरा काम है सभी स्टूडेंट को समझ में आना चाहिए। तो फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे ट्वेंटी सेवन है और यहाँ पे दोस्तों फोर है, तो फोर से अगर मैं डिवाइड करता हूँ तो ट्वेंटी सेवन के टेबल में, फोर के टेबल में ट्वेंटी सेवन से छोटा नंबर दोस्तों ट्वेंटी फोर आता है। कितने टाइम में आता है दोस्तों, सिक्स टाइम में आता है, और फाइनली यहाँ पे थ्री है। और आपने छोटी क्लास में पढ़ा होगा कि इसको अपन क्वोशेंट बोलते हैं, इसको अपन रिमाइंडर बोलते हैं, इसको अपन डिविडेंड बोलते हैं और इसको अपन डिविजर बोलते हैं। तो यहाँ पे आपको ये समझना चाहिए। चलो ये डिविडेंड पूरा लिख दे रहा हूँ।
तो ये आपको पता होना चाहिए। अब दोस्तों इसी तरह से यहाँ पे पार्ट है, अब देखो ध्यान से, यहाँ पे देखो, यहाँ पे हम क्या करते हैं, ये दोनों का मल्टीप्लाई करते हैं, मतलब डिवीजर मल्टीप्लाई बाय क्या होता है दोस्तों, क्वोशेंट होता है, क्वोशेंट कितना है, सिक्स है। एंड then finally हम अपने रिमाइंडर को क्या करते हैं दोस्तों, प्लस करते हैं। क्या ये मेरा कंडीशन सही है, उसके लिए मुझे चेक करते टाइम बस एक चीज़ का ध्यान रखना है कि जो मेरा आर का वैल्यू है दोस्तों वो कितना है, थ्री है। आर का वैल्यू कितना है, थ्री है। देखो ये आपका आर है, ये आपका दोस्तों पता है बी है, ये दोस्तों आपका ए है, और ये वाला पार्ट दोस्तों आपको पता है कौन सा है, क्यू है। तो यहाँ पे ये आपको पता है आर मतलब रिमाइंडर है, ये क्यू मतलब क्वोशेंट है, और ए मतलब आपको पता है यहाँ पे ए मतलब ये जो बड़ा वाला पार्ट है तो ये हमेशा क्या होगा आपका डिविडेंड होगा, और जो पार्ट बचा हुआ आपका क्या होगा दोस्तों, डिविजर। तो ये तो नॉर्मली आपको बहुत अच्छे से इसका आइडिया है। अब दोस्तों यहाँ पे जो बी वाला पार्ट है, क्या जो आर का जो मेरा आंसर है, आर का आंसर थ्री है, तो क्या इसका आंसर दोस्तों जीरो से बी के बीच में आया है क्या? जीरो से लेके बी का वैल्यू कितना है, फोर। यस, जो थ्री है दोस्तों वो जीरो से फोर के बीच में आता है, मतलब ये मेरा आंसर क्या है दोस्तों, राइट है। तो जस्ट ये आपको एक थियरम की तरह ये चीजें पता होनी चाहिए। एंड दोस्तों आगे मैं चलता हूँ, देखो यहाँ पे अब नेक्स्ट पार्ट है दोस्तों greatest common divisor, one of the most important part, और आपको बहुत अच्छे से चीजों को एनालाइज करना है। अब दोस्तों यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे, मैं बोल रहा हूँ ना जितनी चीजें मैं यहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट दे दे रहा हूँ, कुछ ऐसे स्टूडेंट है बोल रहे कि फ्री वाली चीजें कैसे उनको हजम नहीं होती है, अंदर उनके कैसे कि हजम नहीं होती है, फिर वो क्या बोलेंगे, उनका एक्सपेक्टेशन और बढ़ता है हमें और मिल जाए और मिल जाए। यार कितना मैंने आपके लिए मेहनत किया है। बहुत सारे बच्चे हैं अप्रिसिएट करते हैं, बहुत सारे कैसे हैं पढ़ अपना लेते हैं पर दूसरे को डीमोटिवेट करते हैं, दूसरे को बोलते हैं नहीं नहीं मैं तो पढ़ नहीं रहा हूँ इससे, और पता चला कि सब लोग इसी से पढ़ रहे हैं, मैं नहीं पढ़ रहा हूँ, और पता चला और मुझे आके दूसरे दूसरे बच्चे मेरे हर कॉलेज में स्टूडेंट है सब बताते हैं। तो अभी मैंने number theory का वीडियो नहीं बनाया था ना, पूरे पुणे यूनिवर्सिटी में हड़कंप मच गया है कि यार सर को बोलो यार वीडियो बना दे, वीडियो बना दे, और पढ़ना मुझसे ही है। तो इसलिए अगर किसी को अगर दिल से प्यार कर रहे हो तो पूरे अच्छे तरीके से करोगे तो अच्छा लगेगा, नहीं तो ऊपर वाला भी देख रहा है। ऐसे लोगों का ही जब जाते हो ना वहाँ प्लस का माइनस हो जाता है, फिर जो अच्छा मार्क्स है वो भी चले जाता है। तो इसलिए हमेशा किसी के साथ एक साइड रहो, दिल से रहो। अब देखो यहाँ पे ये 45 है और हमें क्या करना है, 60 के बीच में जीसीडी निकालना है, छोटी क्लास में पढ़ा है तो आपको क्या करना है, सबसे पहले 45 कौन कौन से टेबल्स में आता है, तो वन के टेबल में आता है, थ्री के टेबल में आता है, फाइव के टेबल में आता है, नाइन के टेबल में आता है, और दोस्तों इसके बाद 15 के टेबल में आता है, और दोस्तों इसके बाद 45 के टेबल्स में आता है।
और भी अगर मैं कुछ नहीं लिखा रहूंगा तो आप लिख देना। वन के टेबल में आता है, थ्री के टेबल में आता है, फाइव के टेबल में आता है, टेन के टेबल में आता है, फिफ्टीन के टेबल में आता है, ट्वेंटी के टेबल में आता है, थर्टी के टेबल में आता है और दोस्तों इसके बाद सिक्सटी के टेबल में आता है। तो जीसीडी का मतलब ये होता है दोस्तों कि इसके अंदर आपको चेक करना है कौन सा कॉमन नंबर है जो सबसे बड़ा हो। तो दोस्तों आप बोलोगे सर ये थ्री तो कॉमन है, पर सर ने क्या बोला, जो सबसे ग्रेटेस्ट हो। तो कॉमन नंबर जो सबसे ग्रेटेस्ट है दोस्तों वो कौन सा है, फिफ्टीन है। तो दोस्तों आप डायरेक्ट इसका जी सी डी आप डायरेक्ट लिख सकते हो दोस्तों। जी सी डी ऑफ किसका पूछा है दोस्तों, G C D of forty five and sixty, इसका डायरेक्ट जी सी डी आप क्या लिख सकते हो दोस्तों, फिफ्टीन। तो ये पर आपको इस प्रोसीजर से सॉल्व नहीं करना है, एक जस्ट मैंने जीसीडी के बारे में आपको बताया। तो दोस्तों यहाँ पे कुछ चीज़ें मैंने लिखी है, अगर आपको इसको पढ़ना है तो आप पढ़ सकते हो, पर मैंने एक एग्जाम्पल के तौर पे आपको चीज़ें बताई। अब दोस्तों यहाँ पे देखो जीसीडी, हाँ जीसीडी से रिलेटेड एक प्रॉपर्टी है जो आपको पता होना चाहिए। यहाँ पे देखो ए बी जो है दोस्तों वो इंटीजर्स को बिलोंग कर रहा है, जेड मतलब इंटीजर्स, और बी का जो वैल्यू है दोस्तों वो जीरो नहीं है। तो दोस्तों ये वाला तो आपको पीछे पता है, A which is equal to B Q plus R, ये तो याद ही हो जाना चाहिए। और आपको पता है कि आर का जो आंसर है हमेशा जीरो से लेके बी के बीच में आता है। तो दोस्तों अगर कभी भी मैं ए और बी का मैं अगर जीसीडी निकाल रहा हूँ, मोस्टली ए और बी का जीसीडी निकालने बोल रहे हैं, तो उसका जीसीडी दोस्तों हमेशा ये ए और बी का जो जीसीडी है दोस्तों वो हमेशा बी और आर के जीसीडी को इक्वल होगा। किसके जीसीडी को इक्वल होगा दोस्तों, बी और आर के जीसीडी को हमेशा इक्वल होगा, ये हमेशा याद रखना। जैसे आपने यहाँ पे निकाला है, जैसे यहाँ पे मैंने एक पार्ट लिखा ना, देखो ये अगर आप 27 और 4 का अगर आप सपोज जीसीडी निकाल रहे हो तो उसका जो आंसर आएगा दोस्तों 4 और 3 के जीसीडी को हमेशा इक्वल होगा। तो ये इसका एक प्रॉपर्टी है जीसीडी का, आपको पता होना चाहिए। कभी अगर प्रॉपर्टी के ऊपर कुछ चीजें आई, एक्चुअली एक, एक तरह का थियरम है, तो आपको पता होना चाहिए। One of the most important part दोस्तों, यहाँ पे यूक्लिडियन एल्गोरिथम। यूक्लिडियन एल्गोरिथम हमें क्या करता है दोस्तों, जीसीडी का एक्चुअल वैल्यू फाइंड आउट करके देता है। एक्चुअल क्या जीसीडी का वैल्यू दोस्तों वो हमें फाइंड आउट करके देता है। जैसे यहाँ पे देखो लिखा है ना, use to find the actual value of GCD of D of two given integers. मतलब देखो दो गिवन इंटीजर्स हैं, उसका जो जीसीडी का वैल्यू है वो हमें क्या करता है दोस्तों, फाइंड आउट करके देता है। और साथ में हमें ये दोनों लीनियर कॉम्बिनेशन में लिखने के लिए ये दोनों वैल्यूज भी फाइंड आउट करके देता है। तो जस्ट ये आपको पता होना चाहिए। अब देखो यहाँ पे मैं यूक्लिडियन एल्गोरिथम ही यहाँ पे मैं अप्लाई कर रहा हूँ, सेम वही है, या तो मैं इसे प्रॉपर्टी ऑफ Division AlgorithmGCDEuclidean भी बोल सकता हूँ, सेम यहाँ पे अप्लाई करूंगा। यही आपके एग्जाम के लिए सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है। यहाँ पे जीसीडी लिख लो, find GCD of 26 118, express it in the form of, हमें फाइनली इसको इस फॉर्म में एक्सप्रेस भी करना है, मतलब लीनियर कॉम्बिनेशन के फॉर्म में एक्सप्रेस करना है। और एक्स एंड वाई क्या है दोस्तों, इंटीजर्स है, मतलब प्लस ऑफ माइनस फॉर्म में दोनों में रह सकते हैं। देखो ये एक सम अगर आपने समझ लिया तो समझ जाना कि आपका काम बहुत अच्छा हो जाएगा, बिल्कुल टेंशन खत्म हो जाएगा। देखो सबसे पहले यहाँ पे इस तरह का आप टेबल बनाओ, आपको पता है ये पूरा इक्वेशन आपको पता है, पीछे आपने लिखा है, सेम वाला इक्वेशन आपको देखो पता है ना, A which is equal to B Q plus R, ये वाला इक्वेशन सभी को पता है ना, तो वहीं से मैंने चीज़ों को लिखा है। देखो पहले क्यू लिख दिया, फिर ए लिखा, बी लिखा, आर लिखा। अब यहाँ पे अगर आप ध्यान दोगे तो ए किसका वैल्यू है दोस्तों, अगर आप ए के वैल्यू की बात करोगे तो ये दोनों में से जो भी ग्रेटर वैल्यू है वो आप ए पे लिख दो, डिविडेंड होता है। और बी क्या है दोस्तों, डिविजर है, 26 है। अब आप क्या करो पता है, 26 का यहाँ पे डिवाइड करो, 26 से यहाँ पे देखो मैं डिवाइड कर रहा हूँ, प्लीज़ बहुत सिंपल सा बता रहा हूँ, 26 को डिवाइड कर रहा हूँ, मतलब 118 को डिवाइड कर रहा हूँ 26 से। अब मैं देखो 26 का अगर मैं टेबल लिखता हूँ, समझो मैं रैंडमली ऐसे अपने मन से कर ले रहा हूँ 4, तो मैं अगर समझो 26 इंटू फाइव एक बार चेक कर ले रहा हूँ, तो 26 इंटू फाइव या तो चाहिए तो देखो मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ 26 का जो टेबल होता है 26 वन जा 26, 26 टू जा, देखो ये सबको समझ में आया इसलिए लिख रहा हूँ, 26 थ्री जा, 26 फोर जा और 26 फाइव जा। इससे बड़ा नंबर मिल जाए तो रुक जाना है, तो देखो इससे बड़ा नंबर मिल गया, मैं रुक गया। तो मैं, मुझे इससे छोटा नंबर चाहिए तो 104 है, कितने टाइम में है दोस्तों, 4 जा। तो यहाँ पे अगर मैं माइनस करने जाऊँगा तो मुझे ऐसा लग रहा है कि यहाँ पे आंसर कितना आएगा दोस्तों, 12 आएगा, सॉरी 14 आएगा। कितना आंसर आएगा दोस्तों, 14। तो अगर आपको दिक्कत होगा तो 118 माइनस 104 करोगे तो 14 आंसर आया। अब दोस्तों इसको लिखना कैसे, तो आपको पता है क्वेश्चन क्या है दोस्तों, 4 है। और दोस्तों आपको ये भी पता है, दूसरे कलर में लिख रहा हूँ, ये 4 है। और दोस्तों रिमाइंडर क्या है अपना, 14 आया, तो देखो 14 लिखा। अब दोस्तों आपको करना क्या है पता है, ये देखो ये जो लास्ट वाला है इसको यहाँ पे भेजो, और जो ये मतलब सेकंड लास्ट वाला है वो थर्ड लास्ट पे आ जाएगा और लास्ट वाला सेकंड लास्ट पे आ जाएगा। ये सेम प्रोसीजर आपको ऐसे ही फॉलो करते जाना। अब देखो यहाँ पे 26 हो गया, यहाँ पे 14 हो गया। अब सेम आपको क्या करना है दोस्तों, देखो 26 यहाँ लिखोगे, दोनों में से जो बड़ा नंबर है 14 यहाँ पे, फिर सेम डिवाइड करो। तो अगर आप डिवाइड, ये तो बिना डिवाइड किए बहुत सारे लोग डायरेक्ट भी कर सकते हैं, 14 वन ज़ा 14, तो यहाँ पे आंसर 12 आएगा। तो दोस्तों क्वेश्चन में 1 लिखा और रिमाइंडर में 12। अब आपको पता है कि ये वाला पार्ट, ये वाला पार्ट तो यहाँ पे 14, यहाँ पे दोस्तों 12। अब अगर आप देखोगे तो यहाँ पे अगर मैं डिवाइड करने की कोशिश करूँ तो दोस्तों देखो यहाँ पे 12 है और यहाँ पे दोस्तों 14 है, तो 14, ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व, तो यहाँ पे 2, तो फाइनली दोस्तों यहाँ पे 1 और रिमाइंडर में आंसर कितना 2। फिर से सो दोस्तों देखो ये सेम। अब यहाँ पे अगर मैं चेक करने की कोशिश करूँ तो यहाँ पे 12 है, यहाँ पे 2 है, और अगर मैं देखो डिवाइड करूँ, देखो 12 को अगर आप सॉरी 2 को अगर आप ट्वेल्व को टू से डिवाइड करो तो टू सिक्स जा ट्वेल्व। तो फाइनली यहाँ पे आंसर कितना आया दोस्तों, सिक्स आया क्वोशेंट और रिमाइंडर क्या आया दोस्तों, जीरो। और फाइनली अगर आप इसको यहाँ पे लिखते हो तो यहाँ पे टू आएगा और यहाँ पे जीरो आएगा। अब दोस्तों अगर आप जीरो से डिवाइड करने जाओगे तो डिवाइड होगा नहीं, तो फाइनली यहाँ पे डैश और यहाँ पे डैश। हमेशा याद रखना जब यहाँ पे जीरो आ गया ना तो उसके लास्ट स्टेप में चीज़ें खत्म हो जाएगी और ये आपका फाइनल जीसीडी है। तो देखो आप पहले छोटी क्लास में किस तरह से सॉल्व करते थे, अभी किस तरह से सॉल्व कर रहे हो। तो फाइनली आपने यहाँ पे जीसीडी का आंसर निकाल दिया। तो आपने यहाँ पे जीसीडी का जो आपका आंसर है तो देखो यहाँ पे आप लिखोगे G C D, G C D of twenty six one one eight कितना है दोस्तों, टू है। ये तो आपको पता चल गया। देन फाइनली दोस्तों हमें इसे लीनियर कॉम्बिनेशन फॉर्म में लिखना है। कौन से फॉर्म में लिखना है, लीनियर कॉम्बिनेशन फॉर्म में लिखना है। तो देखो मैं इसे लिखूंगा और इसको लिखते टाइम किस तरह से आपको लिखना है। तो आपका जीसीडी कितना है दोस्तों, टू। तो यहाँ पे देखो मैं टू लिख रहा हूँ और अगर टू है तो देखो ये टू मतलब आपको ये मैंने देखो मैं यहाँ पे मैंने जीसीडी फॉर्म में लिखा है, तो आपको देखो यहाँ पे इसमें से आर का वैल्यू निकालो। अगर समझो मैं यहाँ से आर का वैल्यू निकालूं, देखो आर अकेला रखूं तो यहाँ पे क्या हो जाएगा पता है, ये बी क्यू वहां पे जाएगा माइनस हो जाएगा, तो ए माइनस बी क्यू इस तरह से। अब यहाँ पे अगर आप देखोगे यहाँ पे आपको टू कहाँ पे दिख रहा है आर में, आप जाके चेक करोगे ये जो टू वाला जो वैल्यू है आपका जो आपने यहाँ से लिखा है इसमें कहीं दिख रहा है क्या आर में, आर में कहीं दिखाई दे रहा है, यस यहाँ दिख रहा है। तो उसमें ये वाला इक्वेशन अप्लाई करो, उसमें उस वाले टेबल में ए का वैल्यू कितना है दोस्तों, जाके चेक करो, ए का वैल्यू दोस्तों फोर्टीन है, फिर बीच में क्या है दोस्तों माइनस है, उसी टेबल में बी का वैल्यू क्या है दोस्तों ट्वेल्व है, और दोस्तों इसके बाद क्यू का वैल्यू उसी टेबल में क्या है दोस्तों वन है। तो देखो ये चीज हमें लीनियर कॉम्बिनेशन बहुत जल्दी आंसर दे देगा। अब देखो मैं यहाँ पे टू लिख रहा हूँ, यहाँ पे फोर्टीन है, यहाँ पे ट्वेल्व इंटू वन ट्वेल्व लिख रहा हूँ। अब आपको क्या करना है दोस्तों, इसके बाद इसके बाद इसके ये दोनों में से चेक करना है कोई नंबर आपको आर में दिख रहा है क्या। तो मुझे दोनों ही नंबर दिख रहे हैं, मुझे दोनों के दोनों नंबर्स दिखाई दे रहे हैं। अगर आप ध्यान से देखोगे तो मैं उसके अंदर से समझो ट्वेल्व ले ले रहा हूँ, कौन सा ले ले रहा हूँ ट्वेल्व। तो देखो ये टू ऐसी ही है, ये फोर्टीन भी ऐसी ही है। अब मैं देखो ट्वेल्व की जगह पे ये वाला फॉर्मूला फिर से अप्लाई करूंगा। कितना इजी फॉर्मूला है। सबसे पहले क्या लिखना होता है ए, ट्वेल्व में ए का वैल्यू क्या है दोस्तों ट्वेंटी सिक्स, मैंने यहाँ पे ट्वेंटी सिक्स लिखा। फिर दोस्तों क्या है माइनस है, फिर बी का वैल्यू क्या है दोस्तों, इसके अंदर अगर बी का वैल्यू देखूँ तो फोर्टीन है, और दोस्तों अगर मैं इसके अंदर क्यू का वैल्यू देखूँ तो दोस्तों वन है, तो इंटू वन। तो फाइनली आप इसे देखो टू फोर्टीन, यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों ट्वेंटी सिक्स, और ये माइनस माइनस दोस्तों प्लस फोर्टीन वन ज़ा फोर्टीन।
अब आप यहाँ तक पहुँचे, अब पहुँचने के बाद आपको और अगर ध्यान से अगर आप चीज़ों को देखोगे तो देखो हमेशा जब सेम सेम नंबर्स दिखाई देंगे तो उसको आप ऐड कर लो। जैसे देखो यहाँ पे ये x है और ये भी x है, तो अपन उसको क्या लिखते हैं, टू एक्स। तो वैसे ही समझो कहीं पे भी आपको ऐसा दिखा फोर्टीन और फोर्टीन, तो आप इसको डायरेक्ट ट्वेंटी एट मत प्लस कर देना, आप इसको क्या कर देना पता है किस तरह से आपको प्लस करना है। समझो ये x है, समझो ये पूरा का पूरा x है, तो उसके आगे समझो ये पूरा का पूरा x है, ये भी पूरा का पूरा x है, इसके आगे वन है, इसके आगे वन है। तो फाइनली अगर मैं इसे प्लस करूंगा तो क्या आएगा, टू इंटू और ये ब्रैकेट में ऐसी ट्वेंटी फोर रखना और ये ट्वेंटी सिक्स ऐसी है। ये चीज़ का थोड़ा सा ध्यान रखना। अब दोस्तों यहाँ तक मैं पहुँच गया। अब यहाँ तक पहुँचने के बाद अब फिर से मैं इसके अंदर कौन सा वैल्यू पुट करूंगा, तो देखो ट्वेंटी सिक्स जो है इसके अंदर तो है नहीं, और मेन मुझे इस फॉर्म में आंसर चाहिए, तो ट्वेंटी सिक्स को तो मैं कुछ नहीं करूंगा, बस यहाँ पे मैं किसको पुट करूंगा, फोर्टीन के वैल्यू को। तो मैं अगर यहाँ पे फोर्टीन के वैल्यू को पुट करूंगा तो देखो ये टू ऐसी रहेगा, ये भी टू ऐसी रहेगा। अब फोर्टीन अगर मैं पुट करने जाऊँ तो फोर्टीन में यही फॉर्मूला अप्लाई होगा। ए का वैल्यू कितना है दोस्तों फोर्टीन में, वन वन एट, कितना है दोस्तों वन वन एट माइनस बी का वैल्यू कितना है दोस्तों ट्वेंटी सिक्स है, और इन टू क्यू का वैल्यू कितना है दोस्तों, क्यू फोर है और माइनस ट्वेंटी सिक्स है। अब देखो यहाँ पे अगर आप चीज़ों को बहुत अच्छे से एनालाइज करोगे तो आपको तुरंत चीज़ें समझ में भी आ जाएगी। अब देखो यहाँ पे आप टू लिख रहे हो, ये टू, अब देखो टू वन वन एट आपका इसमें का पार्ट है, तो आप प्लीज उसको मल्टीप्लाई मत करना, two into one one eight ऐसे ही रखना। अब दोस्तों यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो दोस्तों ट्वेंटी सिक्स आपका इसमें का पार्ट है, तो इस ट्वेंटी सिक्स को कुछ मत करना, बस ये टू किसमें मल्टीप्लाई हो जाएगा, इस फोर में। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों एट इंटू ट्वेंटी सिक्स, और दोस्तों यहाँ पे भी एक ट्वेंटी सिक्स है। तो फाइनली अगर आप देखोगे तो टू, यहाँ पे क्या two into one one eight, हाँ ये देखो ये दोनों के बीच अगर समझो ऐसा है, ये एक्स है और यहाँ पे भी एक्स है, और समझो ये एट है, तो आप क्या करोगे पता है, ये एक्स ऐसे ही लिखोगे, माइनस एट माइनस वन क्या हो जाएगा माइनस नाइन। तो वैसे ही यहाँ पे ये दोनों को आपको ऐड करना है, माइनस माइनस प्लस, तो यहाँ पे ये ट्वेंटी सिक्स ऐसे ही रहेगा और यहाँ पे क्या आ जाएगा दोस्तों माइनस नाइन। और फाइनली अगर आप उसे लिखोगे तो देखो वन वन एट, ये टू ऐसे ही रहेगा, और ये देखो मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, हाँ, इसको मल्टीप्लिकेशन फॉर्म में मैं इसे क्या कर रहा हूँ पता है, बीच में प्लस ले ले रहा हूँ, तो यहाँ पे क्या आएगा माइनस नाइन और यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों ट्वेंटी सिक्स। तो फाइनली मैंने इसे इस फॉर्म में भी लिख दिया। अगर आप ध्यान से देखोगे तो आपको यहाँ पे देखो ट्वेंटी सिक्स के साथ जो है एक्स का वैल्यू है, ट्वेंटी सिक्स के साथ आपको एक्स का वैल्यू क्या मिला माइनस नाइन, और वन वन एट के साथ किसका वैल्यू है दोस्तों वाई का, तो वाई का वैल्यू आपको टू मिला। तो यहाँ तक आपको बहुत अच्छे से पूरा का पूरा पार्ट समझ में आया। बस एक बार क्या करो, इस वीडियो को थोड़ा सा पीछे करो, एक बार फिर से देख लो। अब चलता हूँ एक और एग्जाम्पल लेता हूँ दोस्तों। यहाँ पे एक और मैं एग्जांपल लेकर आया हूँ, उस एग्जाम्पल को हम कंप्लीट करेंगे। अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये हमारा एग्जाम्पल है और इस एग्जाम्पल को हम कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे। देखो यहाँ पे फिर से हमें जीसीडी हमें ये दोनों का निकालना है। अब देखो जीसीडी बता दो आप दोनों में से ग्रेटर नंबर्स कौन सा है, 275। यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों 200। सेम वही करोगे आप, 200 से डिवाइड करोगे। देखो मैं अगर 200, 275 को अगर मैं 200 से डिवाइड करूँ तो 275 से छोटा 200 के टेबल में टू, 200 ही आएगा और यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों 75। तो फाइनली हम यहाँ पे रिमाइंडर लिख, क्वोशेंट लिखेंगे और यहाँ पे रिमाइंडर लिखेंगे। तो फाइनली आपको पता है कि ये वाला पार्ट, ये वाला पार्ट यहाँ पे आ जाएगा, तो ये 200, ये 75। फाइनली अगर मैं 75 से अगर मैं डिवाइड करूँ 200 को तो 200 के टेबल में 75, मतलब 75 के टेबल में 200 से छोटा नंबर 75 टू ज़ा 150। तो फाइनली दोस्तों यहाँ पे 50, तो यहाँ पे क्या आएगा 2 और यहाँ पे रिमाइंडर क्या आएगा दोस्तों 50। फाइनली फिर से मैं इसे चेंज करूँगा तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों 75 और यहाँ पे क्या 50। फिर से हम अगर डिवाइड करेंगे, डिवाइड थोड़ा अच्छे से करना, कैल्सी का भी हेल्प ले सकते हो। फिफ्टी वन सा फिफ्टी, तो यहाँ पे 25, यहाँ पे 1 आएगा और यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों 25। फिर से ये दोनों चेंज होंगे और यहाँ पे आप क्या लिखोगे 50 और यहाँ पे क्या लिखोगे दोस्तों 25। अब ये वाला पूरा का पूरा पार्ट होने के बाद ये पूरा का पूरा पार्ट आपने अच्छे से लिख दिया। फिर से आप यहाँ पे 25 को 50 से डिवाइड करोगे तो टू ज़ा फिफ्टी और यहाँ पे 0 0। तो फाइनली यहाँ पे आपका जो क्वोशेंट है दोस्तों 2 है और रिमाइंडर का आंसर दोस्तों क्या है 0 है। और मैंने बोला जब ये 0 आ गया तो इसके आगे वाला स्टेप समझ जाना कि आपका एंड स्टेप है। तो यहाँ पे 25, यहाँ पे 0 और ये डैश डैश और ये फाइनली आपका जीसीडी है। अब यहाँ पे देखो, अब मुझे ऐसा लग रहा है कि आपको जीसीडी फटाफट फाइंड आउट करने आ जा रहा है। अब देखो यहाँ पे आप लिख दोगे कि जीसीडी, यहाँ पे आप लिखोगे जीसीडी, किसका जीसीडी चाहिए दोस्तों 275 और 200 का जीसीडी चाहिए, कितना है दोस्तों 25। मुझे उम्मीद है कि आपको बहुत अच्छे से समझ में आ रहा है और ज़रूर आप मेरे कॉन्फिडेंस को बढ़ाओगे कि सर मज़ा आ गया, अब ये दिमाग में टॉपिक बैठ गया। अब देखो लीनियर कॉम्बिनेशन तो बहुत ईजी है, आपको इक्वेशन याद है, A plus sorry A equal to B Q plus R, तो आर इक्वल टू क्या आएगा दोस्तों ए माइनस बी क्यू, मतलब ये फॉर्म में हमें चीज़ें लिखना होता है। यस, यहाँ पे अगर आप देखोगे तो आपका जीसीडी कितना है दोस्तों 25। आप जाके रिमाइंडर में चेक करो कि 25 कहीं पे है, यस यहाँ पे, तो आपको यहाँ पे ये वाला फॉर्मूला अप्लाई करना है। इस टेबल में ए का वैल्यू कितना है दोस्तों 75 माइनस बी का वैल्यू कितना है टेबल में दोस्तों 50 और इंटू क्यू का वैल्यू कितना है दोस्तों इसी टेबल में 1। अब देखो यहाँ पे आपने लिखा है ये 25, ये 75, ये 50।
अब दोस्तों नेक्स्ट स्टेप में देखो ये ट्वेंटी फाइव तो ऐसे ही रहेगा। हाँ सेवेंटी फाइव और फिफ्टी में से आपको इसमें कौन सा दिख रहा है, दोनों दिख रहे हैं, तो आपको पहला फिफ्टी वाला ले लेना है, नीचे वाला पार्ट। तो अगर मैं फिफ्टी को चेंज कर रहा हूँ तो ये सेवेंटी फाइव ऐसे ही रहेगा। फिफ्टी की जगह पे मैं क्या लिखूंगा, तो यहाँ पे क्या आएगा ए, इसके अंदर ए का वैल्यू कितना है दोस्तों, देखो ब्रैकेट लेके लिखना टू हंड्रेड माइनस बी का वैल्यू कितना है दोस्तों सेवेंटी फाइव और क्यू का वैल्यू कितना है दोस्तों टू। तो फाइनली ये ट्वेंटी फाइव, यहाँ पे क्या दोस्तों सेवेंटी फाइव, देखो ये ब्रैकेट ऑन करूंगा तो ये क्या आएगा टू हंड्रेड, ये सेवेंटी फाइव इंटू टू, ये ऐसे ही रखना, आप सेवेंटी फाइव को वन फिफ्टी मत लिख देना प्लीज़, जैसे हमने पीछे के सम में किया था। फिर हम क्या कर रहे थे, ये देखो जैसे फोर्टीन फोर्टीन आया था तो इसके आगे दोस्तों टू है, इसके आगे वन है, तो मैं फाइनली यहाँ पे क्या लिख दूंगा दोस्तों थ्री और यहाँ पे क्या लिख दूंगा दोस्तों सेवेंटी फाइव। बस उसके आगे वाले पार्ट को प्लस कर दो, इसके आगे टू है, इसके आगे वन है, प्लस कर दो। और यहाँ पे दोस्तों क्या हो गया माइनस टू हंड्रेड। अब अगर हम अपने क्वेश्चंस का पार्ट देखें तो अभी तक हमारे क्वेश्चन का बस टू हंड्रेड यहाँ पे दिख रहा है, तो इसको अपन टच नहीं करेंगे, बस हम सेवेंटी फाइव को टच करेंगे। तो देखो यहाँ पे ट्वेंटी फाइव है, ये थ्री है, सेवेंटी फाइव की जगह पे मैं ये वाले रूल पे फॉर्मूला अप्लाई करूंगा तो इसमें ए का जो वैल्यू है दोस्तों कितना है टू सेवेंटी फाइव माइनस बी कितना है दोस्तों टू हंड्रेड और दोस्तों क्यू का वैल्यू कितना है दोस्तों, क्यू का वैल्यू कितना है वन है एंड माइनस क्या है दोस्तों टू हंड्रेड। देन यहाँ पे ट्वेंटी फाइव, यहाँ पे थ्री है और दोस्तों यहाँ पे देखो थ्री को सेवेंटी फाइव से मल्टीप्लाई करोगे तो टू सेवेंटी फाइव, ये माइनस, अब देखो यहाँ पे ये मैंने क्या बोला टू हंड्रेड ऐसी रखना क्योंकि अपने आंसर का पार्ट है, तो यहाँ पे थ्री इससे बस वन से मल्टीप्लाई होगा तो थ्री इंटू टू हंड्रेड, एक बार आपको प्रैक्टिस करना होगा, और माइनस टू हंड्रेड। तो फाइनली अगर आप इसे लिखने की कोशिश करोगे तो दोस्तों ये इस तरह से लिखा आएगा। देखो यहाँ पे twenty five which is equal to three multiply by two seventy five minus, देखो माइनस माइनस प्लस मतलब थ्री और इसके आगे कुछ नहीं तो वन है, थ्री और वन को प्लस कर दोगे तो कितना आएगा दोस्तों फोर और आगे कितना है दोस्तों टू हंड्रेड। तो finally twenty five three two seventy five plus यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों माइनस फोर और टू हंड्रेड। तो फाइनली ये पूरा का पूरा पार्ट आपका कंप्लीट हो गया। इसके अंदर आप बता सकते हो m का वैल्यू कितना है दोस्तों, जो 275 के आ गया तो m का वैल्यू कितना आएगा दोस्तों थ्री और n का वैल्यू कितना आएगा दोस्तों माइनस फोर। तो दोस्तों अब मुझे ऐसा लग रहा है कि आपको ये जीसीडी निकालने आ गया है, बट अगर समझो वो एक्सटेंडेड यूक्लिडियन थियरम से अगर वो सॉल्व करने बोलेंगे एल्गोरिथम से तो हमें कैसे करना है, तो जस्ट मैं क्वेश्चन लिखता हूँ फिर वो वाला ही पार्ट अपन सॉल्व करेंगे। तो दोस्तों ये वाला पार्ट अपना पूरा का पूरा कंप्लीट हो गया। अगर आप देखोगे ये वाला क्वेश्चन अगर आपको सॉल्व करना है तो आप सॉल्व कर लेना। अब देखो यहाँ पे एक्सटेंडेड यूक्लिडियन एल्गोरिथम है, इसका यूज करके भी हम जीसीडी निकालते हैं। यहाँ पे दोस्तों हम यहाँ पे एक आपको बैनॉर्ड्स कोएफिशिएंट दिखाई देगा, एस और टी को हम यहाँ पे बस ये एक्स्ट्रा स्टेप से जो हम फाइंड आउट करते हैं। और दोस्तों यहाँ पे इसके हेल्प से हम मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स भी हम इंटीजर्स के फाइंड आउट कर सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे जो आपका एस है उसका फॉर्मूला बहुत ईजी है दोस्तों, S one minus S two और साथ में दोस्तों क्वोशेंट है। यहाँ पे टी का जो फॉर्मूला है दोस्तों T one minus T two और यहाँ पे क्या है क्वोशेंट है। और दोस्तों जब आप पहला एस वन और एस टू का जो आप वैल्यू कंसिडर करोगे, एस वन और एस टू का जो पहला कंसिडर करोगे वह है वन और जीरो। और दोस्तों पहला आप टी वन और टी टू का, टी वन और टी टू का जो आप वैल्यू कंसिडर करोगे तो दोस्तों वो क्या है दोस्तों जीरो और वन है, जस्ट इसका अपोजिट। अभी आपको ये चीजें नहीं समझेगी, जब मैं क्वेश्चन सॉल्व कराऊंगा तो ईजी आपको समझ में आएगा। देखो यहाँ पे क्वेश्चन है, देखो यहाँ पे हमें फिर से जीसीडी निकालना है और उसका दोस्तों यूजिंग ये वाले मेथड से, तो ध्यान रखना अगर ये आया एक्सटेंडेड आया तो समझ जाना आपको ये वाला अप्लाई करना है। आंसर तो वही आएगा, सेम प्रोसीजर है, कोई दिक्कत नहीं है, तो बस आप अच्छे से ध्यान देना। और दोस्तों इसमें लीनियर कॉम्बिनेशन भी आपको फाइंड आउट करने बोलते हैं, वो भी सिखा दूंगा। तो देखो यहाँ पे आपको क्या करना है, सबसे पहले ये स्टार्टिंग का जो पार्ट है ना पीछे की तरह ही है, तो स्टार्टिंग का पार्ट यहाँ पे क्या है, जो सबसे ग्रेटर नंबर है यहाँ पे 275 आपने लिखा है और यहाँ पे क्या लिखा दोस्तों 200। फिर ये मैंने पीछे आपको सिखाया, ये इससे डिवाइड होगा तो यहाँ पे वन आएगा और यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों 75। नेक्स्ट स्टेप में ये यहाँ पे आपको पता है ये वाला पार्ट और ये यहाँ पे आएगा। और फाइनली अगर मैं इससे डिवाइड करने जाऊँ, पीछे मैंने कराया है सेम सम है, बस इस मेथड से सॉल्व कर रहा हूँ, तो यहाँ पे क्या आएगा टू और यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों फिफ्टी, क्योंकि सेवेंटी फाइव टू ज़ा वन फिफ्टी और बाद में फिफ्टी बचेगा। फिर नेक्स्ट स्टेप में आपको पता है ये दोनों यहाँ पे आएंगे तो ये सेवेंटी फाइव और यहाँ पे फिफ्टी, अगर मैं इससे डिवाइड कर रहा हूँ तो यहाँ पे वन आएगा और यहाँ पे ट्वेंटी फाइव बचेगा। नेक्स्ट स्टेप में हम क्या करेंगे दोस्तों, ये वाला पार्ट यहाँ, ये वाला यहाँ, तो यहाँ फिफ्टी है, यहाँ पे ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव से अगर मैं इसको डिवाइड करूँगा तो टू से आएगा और यहाँ पे जीरो, और जैसे ही जीरो आएगा तो समझ जाना इसके नेक्स्ट स्टेप में जो हमारा सम है दोस्तों वो खत्म हो जाएगा। और यहाँ पे डैश और डैश, तो मैंने जानबूझ के एक्स्ट्रा टेबल बना के रखा था, तो उससे आप टेंशन में मत आ जाना कि सर इतना टेबल एक्स्ट्रा क्यों है, जस्ट आपका टाइम बचे इसलिए टेबल मैंने पहले ही बना दिया। अब देखो यहाँ पे एस वन एस टू है, मैंने क्या बोला एस वन के वैल्यू को आपको क्या लेना है वन जीरो, क्या लेना है दोस्तों आपको वन जीरो लेना है, क्या लेना है वन जीरो, तो दूसरा कलर लेता हूँ, क्या लेना है दोस्तों वन और जीरो लेना है। अब आपको इसे सॉल्व करके एस का वैल्यू निकालना है। सर कैसे सॉल्व करेंगे, तो मैंने आपको फॉर्मूला बताया S which is equal to S one minus S two और क्यू। तो यहाँ पे एस के क्यू का वैल्यू टोटल कितना है दोस्तों, देखो यहाँ पे क्यू के टोटल कितने वैल्यू है वन टू थ्री फोर, तो फोर वैल्यूज यहाँ पे एस के आएंगे, तो ऐसे देखो वन टू थ्री फोर। हाँ अब यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे क्यू का जो वैल्यू है दोस्तों, एक बार क्या है दोस्तों वन है, दूसरे बार क्या है दोस्तों टू है, क्यू के वैल्यूज देखो, तीसरे बार क्या है दोस्तों वन है, एंड चौथे बार क्या है दोस्तों टू है। और दोस्तों यहाँ पे एस वन एस टू के वैल्यूज हमेशा चेंज होंगे। अब देखो अगर आप ध्यान से देखोगे तो फर्स्ट टाइम हमें पता है कि फर्स्ट टाइम क्या वैल्यू है दोस्तों वन और जीरो, अब इसे आप अगर सॉल्व करोगे तो अपने कैल्सी की हेल्प से अगर आप सॉल्व करने की कोशिश करते हो तो आराम से चीज़ों को सॉल्व कर सकते हो। देखो यहाँ पे one minus zero into one कितना होगा दोस्तों, जीरो होगा। तो फाइनली यहाँ पे आंसर कितना है दोस्तों, वन। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो एस का आंसर कितना है, वन। अब नेक्स्ट स्टेप में आपको फिर से वही करना है, ये वाले पार्ट और ये वाले पार्ट को यहाँ पे कॉपी करना है। तो अब यहाँ जीरो और वन हो गए। अब यहाँ पे देखो मैं नेक्स्ट स्टेप में यहाँ पे जीरो लिखूंगा, यहाँ पे वन। फाइनली अगर मैं इसे सॉल्व करूंगा तो जीरो जीरो जा zero, one into two two minus two. तो यहाँ पे आंसर कितना है दोस्तों, माइनस टू। अपने कैल्सी से ही सॉल्व करना। तो फाइनली यहाँ पे आंसर कितना है दोस्तों, माइनस टू। अब आपको पता है कि ये वाला पार्ट यहाँ आएगा, ये वाला यहाँ, यहाँ वन और माइनस टू। नेक्स्ट स्टेप में हम वन और माइनस टू रखेंगे, वन और माइनस टू। तो दोस्तों one minus minus plus two, तो फाइनली यहाँ पे आंसर कितना है दोस्तों, थ्री। अब अगर यहाँ पे अगर आप सॉल्व करोगे तो आपको पता है कि ये वाला पार्ट यहाँ आएगा, ये वाला, तो यहाँ माइनस टू, यहाँ पे थ्री। अब नेक्स्ट स्टेप में दोस्तों मैं यहाँ पे माइनस टू रख रहा हूँ और यहाँ पे थ्री रख रहा हूँ। तो फाइनली दोस्तों माइनस टू माइनस थ्री और यहाँ पे गया दोस्तों टू। तो फाइनली दोस्तों माइनस एट आंसर आ रहा है। चेक कर ले रहा हूँ माइनस एट सही है कि नहीं, माइनस सिक्स, हाँ माइनस एट परफेक्ट है। अब दोस्तों इसके बाद आपको पता है कि ये वाला पार्ट यहाँ आएगा और ये वाला यहाँ, तो यहाँ पे थ्री है और यहाँ पे दोस्तों माइनस एट है। अब यहाँ पे जो भी पार्ट आपको मिला, क्योंकि अब इसके आगे तो हमारे पास इक्वेशन ही नहीं है, तो समझ जाना ये आपका आंसर है। अब सेम टू सेम आपको क्या करना है, इसके लिए सॉल्व करना है। तो इसके लिए मैंने आपको कंसिडरेशन बताया है। इसके लिए आप वन जीरो लिए थे, यहाँ पे जीरो और वन लो, जीरो और वन लेके आपको सेम यहाँ पे सॉल्व करना है। तो इसके लिए देखो फॉर्मूला मैं बता रहा हूँ, देखो T which is equal to T one minus T two, यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों क्यू। अब यहाँ पे देखो T equal to T one minus T two और यहाँ पे Q, then T equal to T one minus T two और यहाँ पे Q, then T equal to T one minus T two और यहाँ पे क्या आएगा क्यू। और थोड़ा सा मेरे पास जगह मिल जाए तो काम हो जाए। देखो यहाँ पे T equal to T one minus T two और यहाँ पे क्या आएगा क्यू। अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखोगे तो क्यू का वैल्यू कितना है दोस्तों, क्यू वही सेम वैल्यू है, वन है, टू है, वन है, टू है। अब यहाँ पे पहला वैल्यू आपको पता है जीरो और वन है, तो हमने पहला वैल्यू क्या लिया अब जीरो और वन। तो अगर आप इसे सॉल्व करोगे तो इसका आंसर क्या आएगा दोस्तों, माइनस वन। आप प्लीज़ कैल्सी में सॉल्व करना, तो यहाँ पे माइनस वन आया। अब नेक्स्ट स्टेप में आपको पता है कि ये दोनों वैल्यूज यहाँ पे आएंगे, तो ये वन और यहाँ पे माइनस वन। अगर समझो मैं वन और यहाँ पे माइनस वन रख रहा हूँ तो one minus minus plus two, यहाँ पे आंसर कितना आएगा थ्री। अब यहाँ पे मैं नेक्स्ट स्टेप में दोस्तों ये दोनों चेंज होंगे तो यहाँ पे माइनस वन और यहाँ पे थ्री, तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों माइनस वन और यहाँ पे थ्री, तो दोस्तों माइनस वन यहाँ पे माइनस थ्री, तो माइनस फोर आंसर आ रहा है। अब यहाँ पे चेंजेस आएगा दोस्तों, ये थ्री हो जाएगा और ये माइनस फोर। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे नेक्स्ट स्टेप में तो यहाँ पे थ्री है और यहाँ पे माइनस फोर, तो ये थ्री प्लस यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों एट। तो फाइनली दोस्तों यहाँ पे इलेवन आंसर आ रहा है। अब यहाँ पे इलेवन आ रहा है तो नेक्स्ट स्टेप आपको पता है कि नेक्स्ट स्टेप में यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों माइनस फोर और यहाँ पे क्या आएगा इलेवन। अब मुझे बताओ इसके आगे सॉल्व होगा क्या? इसके आगे हमारे पास कोई इक्वेशन नहीं है, तो यही हमारा दोस्तों फाइनल आंसर है, ये वाला पार्ट। अब दोस्तों आप अगर ध्यान से देखोगे तो देखो अब लीनियर कॉम्बिनेशन में मैं लिख रहा हूँ तो हमें पता है जीसीडी कितना है दोस्तों अपना ट्वेंटी फाइव, और फिर हम क्या लिखते हैं दोस्तों टू सेवेंटी फाइव लिखते हैं, और दोस्तों उसके साथ हम क्या लिखते हैं दोस्तों टू हंड्रेड। और आपको पता है इसके साथ अगर समझो मैं x लिख रहा हूँ इसके साथ y, तो twenty five which is equal to x का वैल्यू कितना है दोस्तों पहले ही आया थ्री, और दोस्तों यहाँ पे y का वैल्यू कितना है दोस्तों फोर टू हंड्रेड। तो देखो दोस्तों जो स्टेप आप यहाँ पे भी वही चीज आप फाइंड आउट कर रहे हो जो चीज आपने पहले किया था। देखो यहाँ पे इस मेथड से कर रहे हो तो देखो यहाँ पे इतना टाइम जा रहा है, देखो यहाँ पे भी वही है टू हंड्रेड के साथ माइनस फोर है, यहाँ पे भी देखो टू हंड्रेड के साथ माइनस फोर ही होगा, देखो टू हंड्रेड के साथ माइनस फोर है, टू सेवेंटी फाइव के साथ थ्री है, यहाँ पे भी देखो टू सेवेंटी फाइव के साथ थ्री है। और मैं हमेशा सिमिलर सम इसलिए सॉल्व कराता हूँ कि आपको चीज़ें में, चीज़ों में आपको फ़र्क दिखाई दे, कि आपको समझ में आए अरे हाँ ये तो बहुत ईजी है। तो दोस्तों ये वाला पार्ट मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि आपको अब एग्जाम में अगर कोई भी पार्ट आएगा तो आप बहुत अच्छे सॉल्व करोगे। अब मैं आता हूँ स्टार्टिंग के पार्ट पे। दोस्तों अगर कभी आपको Division Algorithm पे अगर कोई भी चीज़ पूछा गया तो देखो आपको ओवरऑल कितनी चीज़ों के ऊपर फोकस करना चाहिए यहाँ पे। तो यहाँ पे एक मिनट, हाँ, अगर आपको इसके ऊपर कोई क्वेश्चन पूछा है तो हाँ अब देखो यहाँ पे आ गया। तो देखो दोस्तों मेन मेन पार्ट्स आप याद रखो, कहीं पे भी अगर समझो ऐसा है, देखो ए है और यहाँ पे बी लिखा है, तो ए डिवाइड्स बी लिखा है, तो आप देखो इसी का ए, देखो A division of B, division का स्पेलिंग रॉन्ग लिखा है, ए डिवीजन ऑफ बी है, तो यहाँ पे आप उसको हमेशा कैसे लिख सकते हो पता है, यहाँ पे इस तरह से आप लिख सकते हो। पर अगर समझो ए डिवीजर ऑफ बी नहीं है, देखो A is not divisor of B, तो आप यहाँ पे क्या लिखोगे इस तरह से, और इसको क्या करोगे कट कर दोगे। तो ये दो चीज तो आपको पता चल गया। अगर कुछ थियरी पूछा तो आप ये दो स्टेटमेंट लिख के उसके सिंबॉलिक फॉर्म लिख दो। बाद में ये चीजें मैंने आपके लिए ना बहुत अच्छी चीजें लाई है। देखो फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ कि फोर डिवाइड्स ट्वेल्व। अब यहाँ पे आपको पता है कि ट्वेल्व जो है, और मैं यहाँ पे क्या लिख रहा हूँ फोर लिख रहा हूँ। अब देखो यहाँ पे ये अपना ए है और ये अपना बी है, और जनरली देखो मैं इस फॉर्म में लिख रहा हूँ, बी पहले लिख दे रहा हूँ, फिर मैंने यहाँ पे ए लिखा और यहाँ पे सी दिख रहा है। तो बताओ मुझे कि फोर में आप किसको मल्टीप्लाई करोगे तो आपका आंसर ट्वेल्व आएगा। यस, फोर में सर हम थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर हमारा क्या आएगा दोस्तों ट्वेल्व। तो इससे क्या पता चला दोस्तों, इससे ये पता चला कि ये जो बी है, ये जो बी है दोस्तों आपको दिखाई दे रहा है बी, तो दोस्तों ये जो बी आपको दिखाई दे रहा है इसके टेबल, ये देखो ट्वेल्व जो है फोर के टेबल में आता है कि नहीं आता है? फोर के टेबल में आता है तो आप डायरेक्ट ऐसे बोल सकते हो कि जो ए है दोस्तों वो डिवीजर ऑफ बी है। मतलब ये जो ए जो है दोस्तों, आपको पता है अगर मैं ट्वेल्व के अलग अलग डिविजर्स लिखूंगा तो उसमें फोर आएगा कि नहीं आएगा, तो आप लिख सकते हो कि ए जो है वो किसका डिवीजर है दोस्तों, फोर बी का, मतलब आप फोर से आराम से ट्वेल्व को डिवाइड कर सकते हो। बाद में आप ये बोल सकते हो कि जो ए है वो फैक्टर्स भी है दोस्तों बी का। अगर मैं ट्वेल्व के फैक्टर्स अलग अलग निकालूं, जैसे ट्वेल्व के फैक्टर्स मैं निकालने जाऊं तो ट्वेल्व किसके किसके टेबल में डिवाइड होता है, मतलब ट्वेल्व के टेबल में कौन कौन आता है, तो अगर मैं देखूँ तो मतलब ट्वेल्व किसके किसके टेबल में आता है, तो जैसे कि अगर फॉर एग्जांपल मैं देखूँ तो ट्वेल्व थ्री के टेबल में भी आता है, फोर के टेबल में भी आता है, फोर के टेबल में आता है कि नहीं आता है, यस आता है, तो इसलिए मैं इसको फैक्टर्स ऑफ बी भी बोल सकता हूँ। तो ऐसे कोई भी नंबर्स आएंगे तो ये दो चीज़ आप लिख सकते हो और एक तरह का ये एग्जाम्पल देके और एक दो लाइन ये लिख दो, बस हो गया। और दोस्तों हमेशा, हाँ एक और चीज़, ये जो बी है वो हमेशा दोस्तों ए के मल्टीपल में लिखा जा रहा है, तो देखो यहाँ पे ये फोर के मल्टीपल में लिखा जा रहा है कि नहीं, तो इस तरह से भी हम लिखते हैं कि बी जो है वो ए के मल्टीपल में लिखा जा रहा है। तो मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि लगभग थर्टी से फोर्टी परसेंट पार्ट हमने number theory का कंप्लीट कर दिया है। अब थोड़ा बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है वो डिपेंड करता है कि अगर ये वीडियो को टेन थाउजेंड व्यू चले गया, कितना व्यू बोल रहा हूँ, टेन थाउजेंड, अगर जैसी व्यू चले गया वैसे ही आपको दूसरा लेक्चर मिल जाएगा। हाँ अगर आपने लेक्चर्स नहीं देखा तो फिर मैं, मेरा मेहनत करके कुछ मतलब नहीं है, मुझे जाना है आज रेडी, उसके बाद भी मैं आपके लिए देखो टाइम, मुझे अभी जस्ट दो बजे निकलना है, तो वो भी मैं देखो यहाँ पे ट्वेल्व फोर्टी नाइन अभी दिखाई दे रहा है। मैं सुबह से अपने ऑफलाइन क्लास पे बिजी था, मेरे को बहुत सारे वीडियोस बनाने थे, पर मुझे याद था कि यार आप लोग कमेंट कर रहे हो, मुझे शिरडी जाना था, फिर भी मैं आपके लिए बना रहा हूँ वीडियो। बस अगर आप इसको टेन थाउजेंड व्यू कंप्लीट कर दोगे तो मैं आपके लिए और अच्छे अच्छे वीडियोस लेकर आऊँगा। इस टॉपिक को मैं बोल रहा हूँ कि मैं शिरडी से जैसे ही आऊँगा वैसे ही आपके लिए कंप्लीट कर दूंगा। तो आप सब पढ़ाई करके रखो, ट्वेंटी सिक्स को आपको रात तक दूसरा वीडियो दिखाई देगा बाकी के टॉपिक्स पे, हो सकता है मे बी पहले भी दिखाई दे। तो बाकी का पार्ट पूरा का पूरा कंप्लीट करो। ना तो मैंने आपसे कोई पैसे लिए हैं, फिर भी मैं एक प्यार है मेरे दिल में आपके लिए जो मैं पूरा निभाता हूँ। इसमें एक दो हैं जो आ, इस चीज़ों को अलग लेते हैं तो उन, उनके लिए तो मैं वीडियो नहीं बना रहा हूँ, जो मेरे हैं अपने हैं उनके लिए मैं वीडियो बना रहा हूँ। चलो बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद दोस्तों।